किर्सी कानूनों के बिरोध में जैसिंग पुरा खेड़ा बार्डर पर किसानों ने फूका परधान मंतरी का पुतला गाउं गाउं तक पहुंचा अंदोलन केंद सरकार के ने किर्सी कानून का देश वर में ब्यापकस्तर पर बिरोध हो रहा है किसान संक्टन पिछले दो मार से अधिक समय से धरना देकर इन कानूनों को जन बिरोधी बताते हुए है वापस लेने की मांग कर रहे है लेकिन सरकार ने अभी तक किसानों की मांगों पर गवर नहीं किया है संजुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले बड़ी संख्या में किसान दिली जैपूर हाईवे परिस्तित जैसिंग पुरा साजापूर बार्डर पर बैठे हुए है रव्यार सुवा तकरीबन एक गंटे तक राजस्थान के करूली जिले के पीलोदा ग्राम पंचायत के सरपंच जजे के ने तरुत में किसानों ने नारे बाजी करते हुए प्रदान मंतरी नरंदर मोदी के पुतले की जूत चपलों की माला के साथ सावयात्रा निकाली सवयत्रा साजापुर प्राव अस्थल पर जैपुर दिल्ली मार की तरफ से होकर वापस दिल्ली जैपुर लेन पर पहुची जापरदान मंतरी का पुतला जलाए गया पुतला दहन करने के बाद किसानों ने का कि बादबा सरकार गोदी मीडिया के जरिये किसान अंदोलन को खत्म करने में लगी हुई है और किसानों के धरनास्थल से वापस जाने का दुस्परचार कर रही है लेकिन सरकार के इस दुस्परचार का किसान सांति पूर्वक जवाब दे रहे हैं उन्होंने का कि हकीकत यह है कि अब किसान अंदोलन डिली जैपुर कासपास की इलाकों से निकल कर गाउंगा तक पहुच गया है और देस भर में बड़ी संख्या में किसान किसान दोलन को सम लने पर बैठ रहे हैं जिससे सरकार परसोपेस में पढ़ गई है इसलिए किसानों के खिलाब दुस्परचार कर आंदोलन को बदनाम करने की साजी सरची जा रही है उधर देस भर के किसानों को से तेज फरवरी को सभी बोर्डर्स पर पंगड़ी सवाल दिवस मनाये जाएगा इसकी किसान जोसों से तैयारिया कर रहे है किसानों का आतम सम्मान में मनाये जाने वाले इस दिन पर तेस-बरके महिलावाफ पुरस पर दसनकारी पगड़ी पहरन कर किसानों के आतम सम्मान को छोट पहुंचाने वाले हरिना के किरसी मंत्री जिय पी दलाल का बिरॉध कर रहे हैं कि तेज़ फरोरी को पगड़ी सवाल दिवस पर जेपी दलाल का मानुवी बहुनाग चलते हैं उनके खिलाब बहुनी में महा पंचायत विया उजित की जाएगी जिसमें बड़ी संख्यामें किसान नेता सामिल होंगे